मेरा नाम हार्दिक है और सफर पैनने में मेरा सूरत से हो तो प्षेरे कुछ पहले फार्मर्स के लिए के यही राज है पंखे पे लटकती हुई फासी का, मरने के बाद पता चलता है उस शक्स की उदासी का, मरने के बाद पता चलता है उस शक्स की उदासी का, और ऐसा मनजर देखकर सफर सबकी आँखें पिगल जाएंगी, कलाईया सुनी होगी भाईयों की, बहने हाथ से निकल जाएंगी, और सखी तुने जो चाहा तुझे सो दिया, सखी तुने जो चाहा तुझे सो दिया, सखी तुने जो चाहा तुझे सो दिया, सखी तुझे देखकर मैं रो दिया, सखी बदाई हो तु जीत गया है रिष्टे में, सखी बदाई हो तुने मुझे खो दिया, और खुद को सिखाता हूँ के तुझे भूलना है अक्सर याद दिलाता हूँ के तुझे भूलना है खुद को सिखाता हूँ के तुझे भूलना है फिर से मेरी नजरे पढ़ जाती है तुझ पर फिर से भूल जाता हूँ के तुझे भूलना है खुद को सिखाता हूँ खुद को सिखाता हूँ के तुझे बूलना है अक्सर याद दिलाता हूँ के तुझे बूलना है फिर से मेरी नजर पड़ जाती है तुझ पर फिर से बूल जाता हूँ के तुझे बूलना है और जिस तरीके से मैं उसे देखता हूँ किसी और को कहां वैसे देखता हूँ जिस तरीके से मैं उसे देखता हूँ किसी और को कहां वैसे देखता हूँ पहले छुप जाता हूँ उसे देखकर फिर छुपके छुपके उसे देखता हूँ जिस तरीके से मैं उसे देखता हूँ किसी और को कहां वैसे देखता हूँ पहले चुप जाता हूँ उसे देखकर फिर चुप के चुप कर से और उसके लब्स यह सुनेगा उसके लब्स मेरी जुबाँ पर आ जाते थे उसका छू लेना मुझे खा जाता था उसके लब्ज मेरी जुबां पर आ जाते थे उसका छू लेना मुझे खा जाता था वो काला कुर्ता पहन के गले से लगाती थी और मेरी आँखों के सामने अंधिरा चा जाता और एक मतला और कुछ चेहने के अब बस यही महसूस होता है कि कुछ भी नहीं महसूस होता है मैं एक ऐसी दुनिया में हूँ जहां मुझे ना खुशी महसूस होती है ना गम महसूस होता है सारा बदन चली है जखमों से फिर भी सारा बदन चली है जखमों से फिर भी सचमु छोट लगी है जहां सिर्फ वहां मैसूस होता है मेरी किताब में एक पन्ना फटा हुआ मिलेगा तुम्हें उसमें वही लिखा था कि मुझे क्या मैसूस होता है वो मुझे छुता था और पता भी नहीं चलता था वो मुझे छूता था या आज जाके महसूस होता है और कितने शेर लिखे इस गजल के सफर उपर वाला शेर मुझे सबसे ज़्यादा महसूस होता और बस अब यार कुछ ऐसा हो जाए वो किसी गहरी नींद में खो जाए बस अब यार कुछ ऐसा हो जाए वो किसी गहरी नींद में खो जाए वो मेरे कांधे पे रखे सर और उसके बाद वो चैन से सो जाए मैं भी उसकी बंद आखों में कुछ ऐसा खो जाऊ वो मेरे कांधे पे रखे सर में उसका हो जाऊ और खुद को उसमें ढूनना छोड़ दिया खिडकियों से जाकना छोड़ दिया, खुद को उसमें ढूनना छोड़ दिया, खिडकियों से जाकना छोड़ दिया, छोड़ दी है अब उसकी जिद मैंने और उसे वक्त मांगना मैंने छोड़ दिया, और तब से हम दोनों की तब अतना आसाज रहती है, जब से हमने एक दू झाल!